किस्मत कोई नहीं होती, बस कर्म होता है। दोस्तों, ये कहानी एक सच्ची घटना पर आधारित है। ये कहानी एक ऐसे छात्र की है जिसने समाज को ये संदेश दिया कि चाहे परिस्थितियाँ कैसी भी हों, अगर हम में उससे पार निकलने का जज्बा है तो कोई भी परेशानी बड़ी नहीं होती। साथ ही कड़ी मेहनत से हर कठिन से कठिन मंजिल तक भी पहुँचा जा सकता है। एक छात्र बेहद ही गरीब परिवार से था। उसे दो वक्त की रोटी के लिए भी खुद ही कड़ी मेहनत करनी पड़ती थी। वो छात्र बेहद गरीब तो था, लेकिन खुददार भी बहुत था। वो अपनी स्कूल की फीस, किताबें सब कुछ अपनी कमाई से ही भरता था, चाहे उसके लिए उसे एक रात खाली पेट सोना क्यों ना पड़े। वो छात्र हमेशा कोई ना कोई काम करके स्कूल की फीस के लिए पैसे इकट्ठे किया करता था। ये छात्र पढ़ाई में भी अच्छा था। छात्र की ईमानदारी और अच्छाई देखकर स्कूल के कुछ लड़के उससे ईर्ष्या करने लगे। एक बार उन बच्चों ने उस छात्र को चोरी के इल्ज़ाम में फंसाने का सोचा। उन्होंने स्कूल के प्रिंसिपल से जाकर उस छात्र की शिकायत कर दी कि वो हमेशा दूसरों के पैसे चुराता है, पैसे चुराकर वो स्कूल की फीस भरता है और किताबें खरीदता है। बच्चों ने प्रिंसिपल से छात्र को उचित दंड देने के लिए कहा। प्रिंसिपल ने बच्चों से कहा कि वो इस बात की जांच करेंगे और दोषी पाए जाने पर उसे उचित दंड भी मिलेगा। प्रिंसिपल ने छात्र के बारे में पता लगवाया तो उन्हें मालूम पड़ा कि वो छात्र स्कूल के बाद खाली समय में माली के यहाँ सिंचाई का काम करता है। उस काम से जो पैसे मिलते हैं वो उससे अपने स्कूल की फीस भरता है और किताबें खरीदता है। अगले दिन प्रिंसिपल ने उस बच्चे को सबके सामने बुलाया और उससे पूछा कि तुम्हें इतनी दिक्कत होती है तो तुम अपने स्कूल की फीस माफ़ क्यों नहीं करवाते? छात्र ने उत्तर दिया कि अगर मैं अपनी सहायता खुद कर सकता हूँ तो मैं खुद को बेबस क्यों समझूं और फीस माफ़ क्यों करवाऊं? आखिर दूसरे बच्चों के माता पिता भी तो मेहनत करके ही फीस देते हैं, तो मैं भी मेहनत करके ही अपनी फीस जमा करता हूँ, इसमें गलत क्या है? वैसे भी आपने ही सिखाया है कि कर्म ही सबसे बड़ी पूजा है। छात्र की ये बातें सुनकर प्रिंसिपल का सिर भी गर्व से ऊंचा हो गया और दूसरे बच्चों को शर्मिंदगी महसूस हुई। इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमेशा इंसान को अपने कर्मों पर विश्वास रखना चाहिए। सफलता पाने और आगे बढ़ने के लिए दूसरों पर निर्भर होने के बजाय खुद कड़ी मेहनत करनी चाहिए। मेहनती और ईमानदार व्यक्ति हमेशा बुलंदियों की ऊंचाई को छूता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।